Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं यहाँ पे आपके लिए एक नई recipe लेके आई हूँ egg curry की, जो बहुत ही यम्मी एंड टेस्टी बनने वाला है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने, मेरे पास एक बॉयलर था, उसमें मैंने यहाँ पे एग बॉईल होने के लिए डाल दिया था। फिर लगभग दस मिनट के अंदर मेरा एग बॉईल हो चुका था। उसके बाद मैंने एग निकाल कर ठंडे पानी में डाल दिया और उसका स्किन निकाल लिया और फिर यहाँ पे एग को मैंने मैरिनेट किया है। एग को मैरिनेट करने से पहले यहाँ पे मैंने मैंने फोक ले लिया है। उससे मैंने यहाँ पे हर जगह जगह पॉइंट कर दिया ताकि वो एग सभी मसाले के साथ अच्छी तरीके से मिल जाए और उसमें टेस्ट फ्लेवर आए। तो यहाँ पे जितने भी एग थे मैंने सभी को एक जैसे ही किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे मैंने मसाला ले लिया। मसाले में मैंने यहाँ पे सबसे पहले हल्दी पाउडर डाला है, लगभग वन से टू टेबल स्पून। उसके बाद मैंने यहाँ पे काश्मीरी मिर्ची पाउडर और धनिया powder, coriander powder one one tablespoon डाला और साथ ही मैंने थोड़ा सा रेड चिली जो होता है तीखी वाली वो भी डाला है और उसके बाद मालवनी masala था एक मेरे पास तो वो भी मैंने मैरिनेट में डाला और थोड़ा सा गरम masala. अब सारे मसाले डालने के बाद मैं एग को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और फिर वहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ाई है, उसके अंदर थोड़ा ही तेल डाला, लगभग टू से थ्री टेबल स्पून। उस पर मैं इस एग को डाल दूँगी और अच्छी तरीके से लो फ्लेम एग को अच्छी तरीके से फ्राई होने दूँगी। तो यहाँ पे साथ ही मैंने दूसरा कढ़ाई चढ़ाया है जिसमें कि मैंने थोड़ा जीरा और एक तेज़पत्ता और साथ ही साथ मैंने हींग डाला है। तो जैसे ही हींग, जीरा और तेज़पत्ता ब्राउन हो जाता है, उसके बाद यहाँ पे मैंने ऑनियन और टमाटो साथ ही साथ चॉप करके रखा था। एक ऑनियन यहाँ पे लिया है मैंने। ऑनियन का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, इसीलिए मैंने एक ही ऑनियन यूज़ किया है। अगर आपके ऑनियन का साइज़ वहाँ पे छोटा हो तो आप दो ऑनियन यूज़ कर सकते हो। और साथ ही साथ ही यहाँ पे मैंने दो टमाटो भी यूज़ किया है। तो ऑनियन यहाँ पे डाल दिया और मैंने उसको हाई फ्लेम पे थोड़ी देर तक भून लिया है, बहुत अच्छी तरीके से भुना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको egg curry काजू और बादाम का पेस्ट डालना है तो आप डाल सकते हो, बट वो ऑप्शनल है। अगर जिसको भी पसंद हो तो आप वो चीज़ यूज़ कर सकते हो डेफिनेटली, बट मुझे यहाँ पे नहीं पसंद है बहुत ज़्यादा तो मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने एग को फिर से पलट लिया है ताकि सभी साइड से वो अच्छी तरीके से पक जाए। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने ऑनियन फ्राई करते वक्त थोड़ा सा नमक डाला है एज़ पर टेस्ट, और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर भी डाला एक से दो टेबल स्पून। उसके बाद यहाँ पे मेरा ऑनियन अच्छी तरीके से फ्राई हो गया था तो मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट जो तैयार करके रखा था वो मैंने यहाँ पे डाल दिया और फिर से इसको अच्छी तरीके से मैं भून लूँगी। देखो मैंने भूना है, लगभग दो से तीन मिनट के लिए भूना है ऑनियन। आप भी इस तरीके से बना सकते हो फ्रेंड्स, सच में बहुत यम्मी और टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे जैसे ही मेरा जिंजर, गार्लिक और ऑनियन भून के हो जाता है, उसके बाद यहाँ पे मैंने दो टमाटो चॉप करके रखे थे वो मैंने ऐड कर दिया और इन तीनों भी चारों भी चीज़ों को मैं फिर से लगभग एक से दो मिनट के लिए भून लूँगी और उसको मैं लो फ्लेम पे, बहुत ही लो फ्लेम पे ढक के लगभग फाइव मिनट्स के लिए छोड़ दूँगी।
ताकि जो ये मिक्सचर है वो सभी चीज़ों में अच्छी तरीके से मिल जाए। और यहाँ पे देख सकते हो मेरा एग जो है बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। काफ़ी अच्छा कलर आया है एग में। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर पे। देखिए काफ़ी अच्छा कलर लग रहा है। यहाँ पे टमाटो, ऑनियन और जिंजर गार्लिक पेस्ट जो मैंने यहाँ पे डाला था, थोड़ी देर ढक के पकाया है मैंने इन सारी चीज़ों को। अब इस स्टेज पे मैंने मसाले ऐड किया है तो यहाँ पे मसाले मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर, टर्मरिक पाउडर लगभग मैंने वन टेबल स्पून डाला है। उसके बाद chilli powder one table spoon और साथ ही साथ काश्मीरी मिर्ची पाउडर टू टेबल स्पून, उसके बाद यहाँ पे coriander powder two table spoon और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून के लगभग मालवनी मसाला ऐड किया है और गरम मसाला वन टेबल स्पून ऐड किया है मैंने। तो आप भी इस तरीके से यहाँ पे बना सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर किसी को स्पाइसी बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप वहाँ पे उस स्टेज पे, इसी स्टेज पे चिली, रेड चिली पाउडर जो आती है वो आप two to three table spoon add कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं पसंद है, इसीलिए मैंने बहुत कम ही डाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो साथ ही साथ मैंने यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड किया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और साथ ही साथ वहाँ पे एक कप मैंने पानी ऐड करके रखा है, साइड में रखा है मैंने, वो पानी भी इस स्टेज पे डाल दूँगी और उसको ढक के लगभग फाइव मिनट्स के लिए फिर से छोड़ दूँगी, ताकि जो मसाले भी हैं वो फ्लेवर छोड़े अपना। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरा मसाला है काफ़ी अच्छा कलर आया है उसका, आप भी देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने ढक के इस स्टेज पे <laughs> अभी छोड़ दिया। इसको लगभग मैंने लग फाइव मिनट्स के लिए ही रखा था और जैसे ही मेरा फाइव मिनट्स हो जाता है तो मैं इसको ओपन करूँगी और फिर इसके अंदर थोड़ा कस्तूरी मेथी जो होता है वो कस्तूरी मेथी और साथ ही साथ मैं इसमें one to two table spoon दही ऐड करूँगी, कर्ड। देखिए यहाँ पे मैंने कस्तूरी मेथी डाला है और उसके बाद यहाँ पे मैंने कर्ड भी यूज़ किया है one to two table spoon. अगर कर्ड नहीं पसंद है तो आप टमाटो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हो। और मैंने साथ ही साथ घी भी डाला था ताकि घी डालने के बाद काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, इसीलिए मैंने घी यूज़ किया है। तो यहाँ पे सारे मसाले मैंने भुन के हो गए थे, तो मैंने साथ ही साथ जो फ्राई किया हुआ एग था वो डाल दिया और इसको भी एक मिनट के लिए सब चीज़ों को मिला लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे पानी जो होता है egg curry के लिए मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया और उसको बॉइलिंग के लिए ढक के रख दिया। ये लगभग दो से तीन मिनट के अंदर बॉईल हो हो गया था। तो अब यहाँ पे सर्व करने के लिए मेरा egg curry रेडी है। आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइए, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिए recipe को।
सच में बहुत अमेजिंग बना था। और फ्रेंड्स, अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरे सारे न्यू वीडियोस आपके पास पहुँचते रहे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, Jai shree krishna।